कि असलाम ने सूर्ट आप देखने में यूटूब चैनल तालिम तर्वियत के दुनिया मैं हो मामन ज्यास रिखबार स्टूर्ट हमार पास क्वेस्टिन जो है वह टू है एक्सराइस फॉर सी का क्लास सैमंध के मैड का उसक्रेंड बैहमेटिक्स बुक टू अब क्वेस्टिन यहां पर कितने हैं पार कितने हैं हमारे पास कितने हैं क्यों फॉर है एक दो तीन चार एन वी नमर आफ साइट इसलिए एन की जगह क्या पूट कर देंगे अब इंटीरिड एंगल को एड करने हैं कैसे अब लेखें आपके पास पहला एंगल लिख लेजी एंगल एंगल एट इस 78 डिग्री प्लस 62 डिग्री प्लस 8 डिग्री प्लस 110 इस एक्वोल टू कितना होगे जी फॉर फॉर माइनस टू मल्टिप्लाइब है 180 ठीक हूंग है अब इन सारों को एड कर लेते हैं सही है है तस जीरो एक टू हंड़ने एंट फिटी फिटी प्लस एडिग्री एंटू मल्टिप्लाइब है 180 अब देखें क्या होगे एडिग्री इस इकोल टू 360 डिग्री माइनस 250 डिग्री एट इस एकोल टू 110 डिग्री ए का आंसर आए क लिए इन तीनों वेली को तो 250 बन गया यह 250 दर एड हो रहा था उदर जाके सब्ट्रेक्ट हुआ यह 360 कैसा है 180 को टू से 180 को टू से मल्टिप्लाइब किया यह नहीं इन दोनों नंबर को मिलाकर यह नमर बनाए गया और यह दूनों मुल्टिप्लाइब हो रहे हैं तो 360 फि आप B, एक को खथम बढ़के B लिखते थे, B में अगेन N is equal to 4 है क्योंकि नमर अफसाइट 1,2,3,4 है लिखते या, तो एंगल इपको सारे इसी करा लिख लेगे, B plus 78, B degree plus 78 degree plus 2D degree plus 84 degree is equal to N की जगा 4 minus 2 multiply by 180 degree, अब देखें N, N की बेगे हमारे पस 4 क्यों? नमर अफ साइड एन भी नमर अफ साइड चार साइड ने थे एन की जगह 4 लेखा माइनस 2 इसी तरह और 180 अब देखें हमने क्या करना है इन दो बी और बी जो है लाइक टाम है एड होंगे तो टूटल टूटल मेरे पास कितने हो जाएंगे 3B हो जाएंगे और इन दोनों को ए 715 और 1 16 तो 3B is equal to इन दोनों को अगर multiply करो 180 को 2 से तो 360 होता है और यह 162 उतर जागे माइनस हो जाएगा अब देखें ए 360 मैंसे 162 माइनस कर लें ठीक है इदर से carry लिया 5 इदर 10 10 में से 2 गए 8 इदर से carry load 2 इदर आके 15 हो जाएगे 15 में 6 गए 9 और 198 3B degree is equal to 198 अब B हमें चाहि यह यह जो 3 है यह 198 से जाकर उदर डिवाइड हो जाएए क्योंकि यहां multiply हो रहा है उदर जाकर डिवाइड हो गए 3618 1 बचा carry 3618 यहींनि B 198 को 3 पी डिवाइड करो तो 66 आ जाते है तो इस तरह हमारे पास answer आ गया जी दूसरे का 66 वीडियो को पास करें ले स्क्रीन शॉट त 345 यहीं एक दो यह तीसरी साइड है यह चोती साइड है यह पांच भी साइड है तो आपके पास क्या आगा है इसी तरह एड़ करते हैं यह यह एक एंगल सुरू करें सी प्लस 152 सी डिग्री प्लस 152 डिग्री प्लस 38 यह 38 38 के बाद 2C है 2C लिख लें फिर 101 है इस इक्वोल टू कितने हैं यह अब देखें सी की वेरियों दो हैं कि यह भी सी है यह भी सी है तो दो सी और यह एक सी टोटल कितने सी हो गए 3C हो गए अब इनको हम सारों को एड़ कर लेतें किसको जी 152 को कहां इस साइड लिख ल हमार पास 101 है और दें 38 है इनको एड़ दा लेते हैं आठ दस ग्यारा एक आ गया नाइन हो गया 291 हो गया सही हो गया 291 हो गया और यहां बचेंगी 5 में से 2 गया 3 बचा मुल्टिप्लाइब 180 अब यह 5 क्यों आया 5 इसलिए आ रहा है क्योंकि यह जो मार पास फिगर है इसमे 3 को 180 से मुल्टिप्लाइब का करो तो 540 आरता है 3C डिगरी इस इकोल तो 540 डिगरी माइनस 291 291 एड हो रहा है उदर जाके सब्रेक्ट होंगे कारलेंजी सब्रेक्शन इदर 291 की कैरी लो इदर 3 इदर 10 10 में से वांगे 9 9 में से 3 में से 9 नहीं जा सकता 4 9 में से 13 में से 4 और 2 और 4 में से 2 290 3C डिगरी इस इकोल तो 249 249 अब हमें सी चाहिए तो 249 के साथ यह 3 ते दर मुल्टिप्लाइब हो रहा है डिवाइड कर दे 3 824 330 तो सी हमारे पास कितना आ गया जी 83 डिगरी तो इस तरह हमारे पास पार ए बी और सी हो गया अभी हमने पार डी करने वीडि पासी जो फेकर है वह बी जल्दी से बनागी क्योंकि वह फेकर अभी हमने नहीं बनाई हुई तो वह हम बना लेते हैं आपको समझाने के लिए बैसे तो बुक पे बनी हुई है ताइम वेस्ट होगा लेकिन संट है यह होता है कि बूट पे ड्रा की हुई जरह बेतर समझ ज रयकिन एक यूंगाइन है उसके बाद एक इस तरह कि लाइना तर एक इस तरह आ गया अधिर यूंग होके और यूंग होगे ऑडिके इसे बहुदि टेटी सिकतिव है यह से हैं धी है और पर दोनों क्या है फोर डी है ठीक है अूदी है टाइम कम से कम लगे वीडियो तो जाती है लोग 4D ठीक है यह भी 4D होगे बाद कि आपको बास बुक समने हैं आपको पता चाली जाएगा अब देखें here n is equal to 6 क्यों से 6 यह पहली साइड है यह दूसरी साइड है यह तीसरी साइड है यह चोथी यह पांच भी और यह चटी तो n 6 है तो अब इन सारों को add करते जाते हैं यहां उसके बाद 108 है 108 लिख लिए और लास्ट में 4D है 4D लिख लिए और अगें N है N की जग हमारे पास क्या है जी 6 है पूट कर दे 6-2 इंटू 180 अब देखें आपके पास D की जो value है न वह एक दो तीन 4 है कौन सी यह देखें एक यह value है एक यह है एक यह है और एक यह है इन चा 8 12 और 5 17 तो डी कितने हो गए 17D हो गया पीछे बाद जाते हैं जी टोटल दो एक यह वाला एंगल और एक यह वाला एंगल इन दुनों को एड़ कर लें तो यह टू हंड़ेंड आइंट हो जाएगा तो हंड़ेंड एंट कैसे 8 में 2 एंट करो 10 0 1 के रिए 0 प्लस 1 और 1 और 1 4 0 0 4 3 0 12 12 का 2 4 8 0 32 32 का 2 लगा 3 carry 4 1 0 4 3 7 बाकि आप अराम से multiplication कर लीजीगा क्या है कि मैंने तो जो है यह चीजें बार बार जवाब पर आते रहते हैं तो कुछ चीजें आपको ऐसे ही राद हो जाती हैं यह सही हो गया जीरो आ गया वन आ गया 500 एक कैसे 720 में से वन 210 निकाल लो 0 155 10 अब आपको कितना चाहिए आपको चाहिए डी तो आपके पास क्या है 17 एक्स्ट्र है तो 500 10 और नीचे क्या जागी जी 17 तो 17 मुल्टिप्लाय हो रहा था इदर आगे क्या हो गया जी डिवाइड हो गया तो 17 क्या हो गया 3051 जीरो पर चला गया तो डी इस एक्वल टू 30 आपके पास इसका जो चोथा पार्ट है उसका आंसर आगया ठीक होगे जी तो यह हमारे पास जो है हमने कोशिश की कम से कम टाइम में जो क्वेस्टन है वह हम कंप्लीट कर लिए को समझाया होगा इस किसा तब तक कर दो बोगो सरे घाल इडिका लाफ